Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, पूरे राजस्थान में जितनी भी प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित होती है उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए राजस्थान भूगोल की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी दोस्तों सैंतीस क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों अपनी इसमें 38 नंबर की क्विज है। दोस्तों प्रत्येक क्विज के अंदर आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपकी प्रतियोगी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। देखिए जो राजस्थान भूगोल की क्विज है इसमें राजस्थान भूगोल के ही प्रश्न शामिल किए गए हैं। ठीक है, अभी तक करीबन अपन ने 1500 प्रश्न है वो राजस्थान भूगोल के पढ़ लिए हैं। अगर आप इन प्रश्नों को देख लेते हैं तो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो जाएगा इसमें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है इसमें देखिए, राज्य में प्रथम बार लाइट क्रूड ऑयल की खोज की गई। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, राजस्थान में प्रथम बार लाइट क्रूड ऑयल की खोज की गई, तो ये कहाँ पर की गई, कौन से तेल क्षेत्र में की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है गुड़ा तेल क्षेत्र। ठीक है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ये चार ऑप्शन है, ये सभी के सभी तेल क्षेत्र हैं। ये कहाँ पर है? तो ये बाड़मेर जिले में है। ठीक है, आगे देखिए, पीले रंग का लाइम स्टोन किस जिले का प्रसिद्ध है? पीले रंग का लाइम स्टोन किस जिले का प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जैसलमेर में। ठीक है, जैसलमेर में है ये पीले रंग का लाइम स्टोन। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, घेवरिया चांदपुर खनन क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? घेवरिया चांदपुर खनन क्षेत्र किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों ये कौन से खनिज के लिए? तो ये घिया पत्थर। ठीक है, मैंने आपको कल एक नाम बताया था स्टीटाइट। ठीक है, स्टीटाइट है वो घिया पत्थर का ही दूसरा नाम है। तो यहाँ पे घेवरिया चांदपुर खनन क्षेत्र है, ये घिया पत्थर के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 124 नंबर प्रश्न है, पश्चिमी राजस्थान में थार का मरुस्थल क्यों चर्चित है? पश्चिमी राजस्थान में थार का मरुस्थल क्यों चर्चित है? तो दोस्तों क्यों चर्चित है? तो ये यहाँ पे देखिए, खनिज तेल की खोज के लिए पश्चिमी राजस्थान यानी कि थार का मरुस्थल है वो चर्चित है पश्चिमी राजस्थान में। ठीक है, तो इसका right answer A number option हो जाएगा। नेक्स्ट, जैसलमेर जिले के किस स्थान पर हीलियम गैस मिली है? तो यहाँ पे देखिए, जैसलमेर जिले के किस स्थान पर हीलियम गैस मिली है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गोटारू। ठीक है, गोटारू के अंदर दोस्तों हीलियम गैस मिली है। ठीक है, और गोटारू कहाँ पर है? तो ये जैसलमेर में है। नेक्स्ट आगे देखिए, 126 नंबर प्रश्न है, राजस्थान में यानी कि राज्य में तांबड़ा का सर्वाधिक खनन किस जिले में होता है? तो तांबड़ा का जो सर्वाधिक खनन है वो दोस्तों टोंक जिले में होता है और आपने टोंक जिले में राजमहल का नाम तो सुना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे टोंक जिले के अंदर तांबड़ा का सर्वाधिक खनन होता है, तो इसका right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए, हीरे की खान कहाँ स्थित है राजस्थान में? तो दोस्तों यहाँ पे देखिए हीरे की खान, तो आपने नाम तो सुना ही होगा दोस्तों, केसरपुरा। दोस्तों केसरपुरा में है हीरे की खान, तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है, केसरपुरा। आगे देखिए, गिया पत्थर के उत्पादक क्षेत्र व जिलों में से कौन सा युग्म असत्य है? यहाँ पे दोस्तों अपने को बताना है कि कौन सा युग्म है वो इसमें गलत दे रखा है, ठीक है, कौन सा युग्म इसमें गलत दे रखा है। एक तरफ तो दोस्तों देखिए गिया पत्थर के उत्पादक क्षेत्र हैं और सामने उनके जिले दे रखे हैं, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इसमें बहुत ही अच्छा प्रश्न है। यहाँ पे देखिए देवपुरा ऋषभदेव उदयपुर बिल्कुल सही है, डागोथा झरना दौसा बिल्कुल सही है, आकोला सॉरी आकोल खेमला डूंगरपुर ये भी सही है, दरीबा यहाँ पे देखिए दोस्तों उदयपुर दे रखा है और यहाँ पे दरीबा दे रखा है। अब दोस्तों आप सभी को पता है कि दरीबा किसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, राजपुर दरीबा नाम तो सुना ही होगा आपने, ठीक है, और भी और भी कई नाम हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये है, ये गलत दे रखा है दरीबा, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे गिया पत्थर का उत्पादन है वो नहीं होता। नेक्स्ट है, नवीन तांबा पट्टी नीम का थाना किस जिलों में स्थित है? तो यहाँ पे देखिए जो नवीन तांबा पट्टी है नीम का थाना, ठीक है, किस यानी कि किन जिलों में ये स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है झुंझुनू और सीकर जिले के मध्य ये नवीन तांबा पट्टी है, ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे सुमेलित करना है सूची फर्स्ट में दोस्तों यहाँ पे देखिए सलाया मथुरा क्रूड पाइपलाइन दे रखी है, ठीक है, एक तरफ तो पाइपलाइन है और दूसरी तरफ उनकी कंपनी है, यानी कि कौन सी कंपनी कार्य कर रही है कौन सी पाइपलाइन में, ठीक है, ये अपने को बताना है। तो मैं आपको देखिए डायरेक्ट बता देता हूँ, इसमें Salaya Mathura crude pipeline, Salaya Mathura crude pipeline, तो इसमें कौन सी कंपनी कार्य कर रही है, तो वो है दोस्तों इसमें आईओसी, याद रखना आईओसी, ठीक है, इस पहले का आईओसी हो जाएगा। दूसरा है कोटा जोबनेर पेट्रोलियम उत्पाद पाइपलाइन, तो दोस्तों इसमें कौन सी कंपनी कार्य कर कार्य कर रही है, तो वो है दोस्तों इसमें कौन सी, तो वो है बीपीसीएल, बीपीसीएल, ठीक है। और Hazira Vijaypur Jagdishpur gas pipeline, Hazira Vijaypur Jagdishpur gas pipeline, तो ये दोस्तों किसने, तो ये है गेल ने, ठीक है, जी ए I L, ये गेल कंपनी कार्यरत कर रही है इसमें। जामनगर लोनी गैस पाइपलाइन, तो इसमें दोस्तों कौन सी कंपनी कार्य कर रही है, तो वो है O N G C, O N G C, ठीक है। तो इसमें देखिए मैंने यहाँ पे सुमेलित कर दिया है, याद रखना I O C, B P C L, GAIL और ओ एन जी सी, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दो एक चार तीन, ठीक है, दो एक चार तीन। आगे देखिए एक सौ इकतीस नंबर प्रश्न है, राज्य में दूसरा सीमेंट संयंत्र साहू जैन ग्रुप के द्वारा स्थापित किया गया है, किया गया था। तो यहाँ पे देखिए दूसरा सीमेंट संयंत्र साहू जैन ग्रुप के द्वारा स्थापित किया गया था, तो ये किया गया था दोस्तों सवाई माधोपुर में उन्नीस सौ तिरसठ में। तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए R S M M L विभाग का कार्य है, R S M M L विभाग का कार्य है, तो देखिए दोस्तों जिप्सम, सेलेनाइट, लाइमस्टोन व लिग्नाइट के खनन का कार्य, राजफोस नामक उर्वरक तैयार कर विपणन का कार्य, झामर कोटड़ा उदयपुर में रॉक फॉस्फेट के खनन का कार्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डी नंबर का ऑप्शन उपरोक्त सभी। आगे देखिए दोस्तों इसमें भारत में सर्वश्रेष्ठ संगमरमर कहाँ मिलता है? भारत में सर्वश्रेष्ठ संगमरमर है वो कहाँ पर मिलता है? तो ये मकराना में मिलता है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। और यहाँ पे कैल्साइट किस्म का मार्बल मिलता है, सफेद मार्बल, ठीक है। आगे देखिए यूरेनियम धातु का महत्व इसके किस गुण के कारण है? यूरेनियम धातु का महत्व इसके किस गुण के कारण है? तो वो है दोस्तों इसमें यह परमाणु ऊर्जा प्राप्त करने के लिए उपयुक्त धातु है। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 135 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम एवं राजस्थान राज्य खान एवं खनिज लिमिटेड का विलय कब हुआ? तो दोस्तों इनका जो विलय है दोनों का आर एस एम डी सी और R S M M L का विलय है, ये विलय दोस्तों हुआ था 20 फरवरी 2003 को। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में लिग्नाइट कोयले का अत्यधिक उत्पादन होता है। राजस्थान में लिग्नाइट कोयले का अत्यधिक उत्पादन होता है, तो ये उत्पादन होता है दोस्तों कहाँ पर? तो बिथनोक में। कहाँ पर? बिथनोक में। तो इसका right answer C number option सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए एक सौ सैंतीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से बाड़मेर में स्थित तेल क्षेत्र कौन सा है? तो बाड़मेर में स्थित तेल क्षेत्र कौन सा है? तो वो है सरस्वती तेल क्षेत्र, रागेश्वरी तेल क्षेत्र, कामेश्वरी तेल क्षेत्र। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी, ठीक है, ये बाड़मेर में स्थित तेल क्षेत्र हैं। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, चांदी का अयस्क है, चांदी का अयस्क है वो कौन सा है इसमें? देखिए अर्जेंटाइट, पायराजाइराइट, हॉर्न सिल्वर, ये सभी हैं, ये चांदी के अयस्क हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए एक सौ उनचालीस नंबर प्रश्न है, आंधी है। तो दोस्तों आंधी है वो क्या है? वो अपने जो धूल भरी आंधी चलती है वो वाली आंधी नहीं है दोस्तों, आंधी एक स्थान का नाम है और ये जयपुर जिले का सबसे बड़ा खनन क्षेत्र है आंधी, ठीक है। तो ये सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, धौलपुर विद्युत परियोजना आधारित है। तो धौलपुर विद्युत परियोजना आधारित है तो दोस्तों ये गैस पर आधारित है। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने पिछली सैंतीस क्विज अगर नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा राजस्थान भूगोल क्विज के नाम से, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो ज़रूर देखें। और दोस्तों अपनी तैयारी का है वो आकलन जरूर करते रहें, आप कितने पानी में हो ये पता लग जाएगा आपको, ठीक है, आपकी तैयारी कितनी है। आगे देखिए एक सौ इकतालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प असंगत है? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, नोहर भादरा, आपने नाम तो सुना ही होगा, नोहर हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ में कहाँ तांबा होता है, ठीक है, तो ये इसमें गलत दे रखा है। छींच, संगमरमर, रानेरी, लिग्नाइट, जिप्सम, भदवासी, ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें बयालीस नंबर प्रश्न है, राज्य में देश का कितने प्रतिशत रॉक फॉस्फेट उत्पादित होता है? तो कितना प्रतिशत रॉक फॉस्फेट है वो उत्पादित होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों नब्बे प्रतिशत। कितना? नब्बे प्रतिशत रॉक फॉस्फेट है वो उत्पादित होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट है, राजस्थान में हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की परियोजना कार्यरत है। राजस्थान में हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की परियोजना कार्यरत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है, देखिए खेतड़ी झुंझुनू, दरीबा अलवर, चांदमारी झुंझुनू। तो दोस्तों उक्त सभी जगह पर हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड की परियोजना है वो कार्यरत है। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एक सौ चौवालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान राज्य खान व खनिज लिमिटेड निम्न में से किस खनिज के खनन एवं विपणन का कार्य करती है?
राजस्थान राज्य खान व खनिज लिमिटेड निम्न में से किस खनिज के खनन व विपणन का कार्य करती है? तो वो है दोस्तों इसमें जिप्सम व green marble, steel grade limestone, rock phosphate. ठीक है, ये तीनों ही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है उपरोक्त सभी, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिरोही का बालदा क्षेत्र प्रसिद्ध है। तो सिरोही का एक क्षेत्र है बालदा, वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो दोस्तों वो प्रसिद्ध है किसके लिए? टंगस्टन के लिए प्रसिद्ध है। तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा टंगस्टन। 146 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए देखिए केयर्न एनर्जी, ठीक है, कंपनी का नाम है केयर्न एनर्जी एनर्जी लिमिटेड, जो कि राज्य में तेल क्षेत्रों की खोज में संलग्न है। यह किस देश की कंपनी है? तो यहाँ पे देखिए ये केयर्न एनर्जी की जो कंपनी है ये किस देश की कंपनी है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। तो ये ब्रिटेन की कंपनी है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर है हो जाएगा। आगे देखिए इसमें वर्मी वर्मिक्यूलाइट के संबंध में निम्न में से असंगत है। तो यहाँ पे देखिए वर्मिक्यूलाइट के बारे में बात हो रही है, यह ताप व ध्वनि ध्वनिरोधी है, बिल्कुल सही है, ठीक है। इसका बागवानी क्षेत्र व रिफैक्ट्री उद्योग में अधिक उपयोग होता है, बिल्कुल सही है। देश में वर्मिक्यूलाइट के सर्वाधिक भंडार राजस्थान में है, ये गलत हो जाएगा यहाँ पे दोस्तों, सर्वाधिक भंडार राजस्थान में नहीं है, ठीक है, राजस्थान इसमें गलत दे रखा है, वर्मिक्यूलाइट में एकाधिकार नहीं है राजस्थान का। देखिए विश्व में वर्मिक्यूलाइट के सर्वाधिक उत्पादन दक्षिणी अफ्रीका में तथा सर्वाधिक भंडार यूएसए में है। तो डी भी सही है, ए भी सही है, बी भी सही है, सी गलत है, तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से असंगत है, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए निम्न में से असंगत है वो कौन सा है? तो यहाँ पे देखिए लिग्नाइट के सर्वाधिक भंडार है वो तमिलनाडु में है, बिल्कुल सही है। लिग्नाइट का सर्वाधिक उत्पादन तमिलनाडु में है, ये भी इसमें सही है। लिग्नाइट के भंडारों में राजस्थान का स्थान है वो तीसरा दे रखा है दोस्तों, तीसरा स्थान राजस्थान में इसमें गलत दे रखा है। कमेंट में बताना है आपको लिग्नाइट के भंडारों में राजस्थान का स्थान है वो कौन सा है, ठीक है। और राजस्थान में लिग्नाइट के सर्वाधिक कुल भंडार बाड़मेर बीकानेर क्षेत्र में है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें असंगत पूछा था तो अपना सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए राज्य में बोराइट्स, डोलोमाइट, रॉक फॉस्फेट, गिया पत्थर आदि का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला है। राज्य में बोराइट्स, डोलोमाइट, रॉक फॉस्फेट, गिया पत्थर आदि का सर्वाधिक उत्पादन यानी कि प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला जिला है तो वो कौन सा है? तो वो है उदयपुर। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
150 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए देश के इस्पात संयंत्रों को इस्पात ग्रेड यानी कि स्टील ग्रेड के चूना पत्थर की आपूर्ति कहाँ से होती है? तो स्टील ग्रेड के चूना पत्थर की आपूर्ति कहाँ से होती है? तो ये होती है दोस्तों सानू खनन क्षेत्र से, सानू खनन क्षेत्र से। तो इसका right answer A number option हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान स्टेट माइंस व मिनरल लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पर है? राजस्थान स्टेट माइंस व मिनरल मिनरल्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये दोस्तों उदयपुर में है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा खनन क्षेत्र अन्य से भिन्न है? निम्नलिखित में से कौन सा खनन क्षेत्र अन्य से भिन्न है? तो वो है दोस्तों इसमें करारा, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, इसमें स्टीटाइट के उत्पादन में राजस्थान का देश में स्थान है। तो यहाँ पे गिया पत्थर की बात हो रही है दोस्तों, स्टीटाइट गिया पत्थर का ही दूसरा नाम है। तो यहाँ पे स्टीटाइट के उत्पादन में राजस्थान का देश में स्थान है, वो स्थान है दोस्तों प्रथम स्थान, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राज्य में सर्वाधिक ग्रेनाइट पाया जाता है। तो सर्वाधिक ग्रेनाइट है ये दोस्तों जालोर जिले में पाया जाता है सर्वाधिक ग्रेनाइट। आगे देखिए, बाड़मेर जिले में लिग्नाइट पर आधारित ताप विद्युत परियोजना से संबंधित स्थान है। बाड़मेर जिले में लिग्नाइट पर आधारित ताप विद्युत परियोजना से संबंधित स्थान है, तो वो स्थान है दोस्तों कौन सा? कपूरडी, ठीक है। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, कपूरडी। आगे देखिए, इसमें छप्पन नंबर प्रश्न है, देखिए बेराइट्स खनिज राजस्थान में कहाँ से प्राप्त किया जाता है? बेराइट्स खनिज राजस्थान में कहाँ से प्राप्त किया जाता है? तो ये प्राप्त किया जाता है दोस्तों अलवर एवं भरतपुर से। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, देश में कुल अभ्रक उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है? देश में कुल अभ्रक उत्पादन में राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों राजस्थान का इसमें स्थान है तृतीय स्थान। सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, तृतीय स्थान। आगे देखिए, जेम गार्नेट का उत्पादन केवल कौन से राज्य में होता है? जेम गार्नेट का उत्पादन केवल कौन से राज्य में होता है? तो ये होता है दोस्तों राजस्थान में। तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें 159 नंबर प्रश्न है, जेम गार्नेट निम्न में से सर्वाधिक किस जिले में मिलता है? जेम गार्नेट निम्न में से सर्वाधिक किस जिले में मिलता है? तो दोस्तों ये मिलता है टोंक में। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, गोटन स्थान नागौर किसके लिए प्रसिद्ध है? गोटन स्थान नागौर किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये प्रसिद्ध है दोस्तों चूने के पत्थर के लिए, चूने के पत्थर के लिए। सी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो ये मैंने आज आपको जो 38 नंबर की क्विज है वो कंप्लीट करवा दी है दोस्तों, ठीक है। राजस्थान भूगोल की है ये, और अगर आपने पिछली क्लासें अगर नहीं देखी है तो आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। अगर आप ये सारे के सारे प्रश्न देख लोगे तो दोस्तों आप छोटी से लेके बड़ी से बड़ी परीक्षा तक भी आपका एक भी प्रश्न है वो Rajasthan Geography में गलत नहीं होगा, ये मेरी गारंटी है। Aaradhya RAS Academy के साथ में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब यानी कि Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।